दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम बकरे का पचौनी साफ करेंगे। साथ ही हमारे पास यहाँ पे है फेफड़ा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास यहाँ पे है खिसका, आप चाहें तो खिसका ना ले। उसके बाद दोस्तों हमारे पास यहाँ पे बकरे का छाटन है और बकरे का पोटा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, बकरे के सबसे पहले आती साफ़ करेंगे। तो आती साफ़ करने से पहले हमें इसमें जो चर्बी है वो निकाल लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से हमें इसको निकालना है। दोस्तों ये पचौनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जैसे कि इसमें बहुत ज़्यादा चर्बी है इसलिए ज़्यादा अच्छी है। पचौनी जब भी ले उसमें चर्बी ज़रूर होना चाहिए, तभी जाके पचौनी बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये देखिए दोस्तों, इसको हम इस तरह से निकाल लेंगे। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है, आप उसको बजाना ना भूलिएगा। आती में इतना चर्बी निकला है तो वैसे हम सारी चर्बी को निकाल लेंगे। और एक बात दोस्तों, आप ध्यान से निकालें, आती अगर इसमें कचरा है वो टूटना नहीं चाहिए। तो ये देखिए सारी आती को मैंने साफ़ कर लिया है। अब इसको हम पलटेंगे। तो ये देखिए मैंने एक झाड़ू की गोदी ली हूँ। इसको आपको कैसे पलटना है आप ध्यान से इसको देखना दोस्तों। ये देखिए इस तरह से ये बहुत आराम से पलटा जाता है, इसमें ज़्यादा आपको मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। या आपको लग रहा होगा इसको हम साफ़ कैसे करेंगे, बहुत ईजी है साफ़ करना। और एक बात दोस्तों, अगर आपको इसकी बनाने की रेसिपी देखना है तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने आपको बनाने का तरीका नहीं बताया है, ओनली इसको धोने का तरीका बताया है। जैसे कि दोस्तों ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसीलिए मैं आपको बहुत ही छोटा वीडियो करके बताई हूँ धोने का। तो देखिए इस तरह से इसको हम करेंगे। तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं इसको पलटना क्यों ज़रूरी है, इसमें कितना ज़्यादा कचरा होता है, इसलिए इसको हमें पलटना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं तो क्या है, पचौनी जब हम बनाएंगे तो बनेगा नहीं, बहुत ही ख़राब लगेगा। जितना भी आप बना के रखेंगे वो सब आपको फेंकना पड़ जाएगा, इसलिए इसको आपको अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इस तरह से हम पानी से साफ़ करेंगे। अभी इसको हम बाद में अच्छे से साफ़ करेंगे, फिलहाल अभी ऐसे ही साफ़ करते हैं। फिर आपको एक पलट के दिखा देती हूँ आती को, ध्यान से देखना। ये देखिए इस तरह से। दोस्तों पचौनी थोड़ा ज़्यादा बिसाइन आता है, इसलिए इसको हमें साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं तो हम चाहें तो इसको कैसे भी करके साफ़ कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको क्या किया कि इसको आधा तोड़ दी हूँ। और एक बात दोस्तों, इसको हम पकड़ के रखेंगे, नहीं तो क्या है फिर से अंदर चला जाएगा, तो इसको हमें फिर से पलटना पड़ेगा, तो डबल मेहनत पड़ जाएगा। तो इसलिए हम इसको पकड़ के ही रखेंगे, इसको इस तरह से खींच के सारा कचरा बाहर कर देंगे। तो ये पलटा गया दोस्तों। तो ऐसे एक एक करके हम सब पलट ली हूँ। ये देखिए अब इसको हम इस तरह से रगड़ रगड़ के साफ़ करेंगे, इसमें ज़्यादा ताकत नहीं लगाएंगे, हल्के हाथों से इस तरह से इसको रगड़ेंगे। तो आप देख ही सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा कचरा निकल रहा है। इसको रगड़ रगड़ के इस तरह से इसमें पानी डाल के फिर इसको धोएंगे। इससे दोस्तों जो भी एक्स्ट्रा गंदगी है सब बाहर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा साफ़ हो गया, अच्छे से साफ़ हो गया है ये। आप इसको दो तीन पानी से अच्छे से साफ़ करें। उसके बाद दोस्तों ये देखिए बकरे का पोटा है, अब इसको हम सीधा कर लेते हैं।
इसको अच्छे सीधा करने के बाद इसको हम एक बार पानी से साफ़ करेंगे। अगर पोटा ज़्यादा गंदा है तो उसको अच्छे से साफ़ करें, फिर इसको गर्म पानी से साफ़ करें। इसको आधा काट लेंगे, आधा आधा काट के करने में आसान रहेगा दोस्तों, छोटा छोटा। ये देखिए इतना छोटा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास यहाँ पे खौलता हुआ पानी है, बहुत ज़्यादा गर्म है, इसमें इसको डाल देंगे और डाल के तुरंत इसको निकाल लेंगे अलट पलट के। अब इसको हम साफ़ करेंगे इस तरह से। अगर दोस्तों इसको ज़्यादा देर तक गर्म पानी में रखेंगे तो ये छूटेगा नहीं, बल्कि ये और ज़्यादा जम जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आपको पानी में डालना है, तुरंत बाहर कर लेना है। तो ये आराम से इस तरह से साफ़ हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो ये अच्छे से साफ़ हो गया है। तो ऐसे मैं आपको एक और करके दिखाती हूँ दोस्तों, वो दूसरा भाग करके दिखाऊंगी। यहाँ पे मैंने कोटी वाला भाग लिया है, इसको हम साफ़ करेंगे। ये देखिए इस तरह से इसकी हम कोटी वाली भाग है, जैसे कि इसको कोटी कोटी साफ़ करना है। ये देखिए इस तरह से। अगर दोस्तों अगर एक बार में ये नहीं होता तो आप दोबारा इसको पानी में डाल के निकालिए, फिर इसको निकोलिए, ये छूट जाएगा। देख ही सकते हैं कितने आराम से छूट जा रहा है। अगर आप चाहें तो गर्म पानी में ना करें, चूना से भी कर सकते हैं। चूने से भी बहुत अच्छा छूटता है, जो पान वाला चूना होता है उससे बहुत आराम से छूटता है ये। तो ये भी साफ़ हो गया है। एक मैं आपको और करके दिखाती हूँ, ये देखिए। तो दोस्तों ये अच्छे से ये भी साफ़ हो गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, सारे पोटे को हम लेके इसको एक बार पानी से साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों ये देखिए जो पोटा में अंदर वाला भाग होता है उसमें काला काला लगा रहता है, उसको आपको साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। उसको भी आप अच्छे से साफ़ करें, नहीं तो क्या है उससे भी स्मेल बहुत ज़्यादा आएगा। तो ये साफ़ हो गया है। तो सारे पचौनी हमारे साफ़ होकर रेडी हो गया दोस्तों, आप देख सकते हैं। इसको एक बार पानी से अच्छे से साफ़ करेंगे। तो दोस्तों पचौनी हमारा धुल के साफ़ हो गया है। आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।